शब्दों की दी गई सूची में च, छ, ज और झ अक्षरों को गोला करना। आज हम बच्चों को दिए गए शब्दों में अक्षरों की पहचान करना सिखाएंगे। यहाँ पर दिए गए सारे शब्दों को बच्चों की कॉपी में उतारिए। अब बच्चों से कहिए कि वे शब्दों में च, छ, ज और झ अक्षरों को पहचानें और उन्हें गोला करें। आइए एक उदाहरण देखते हैं। सबसे पहला अक्षर च है और पहले शब्द का पहला अक्षर च है, तो मैंने उसे गोला कर दिया है। पहली लाइन में मुझे और किसी शब्द में च नहीं दिख रहा है। अब हम दूसरी लाइन को देखेंगे। दूसरी लाइन में दूसरे शब्द का दूसरा अक्षर च है, तो मैंने उसे भी गोला कर दिया है। और तीसरी लाइन में आखिरी शब्द का पहला अक्षर भी च है, तो मैंने उसे गोला कर दिया है। इस तरह मैंने शब्दों की दी गई सूची में च अक्षर को पहचाना और उसे गोला किया है। उसी तरह बच्चों को यह गतिविधि छ, ज और झ अक्षरों के साथ करने के लिए कहिए। अब हम बच्चों से एक चुनौतीपूर्ण कार्य करवाएंगे। कक्षा एक के बच्चों को उनकी पाठ्य पुस्तक में पाठ चार पृष्ठ संख्या उन्नीस खोलने के लिए कहिए और कक्षा दो के बच्चों को उनकी पाठ्य पुस्तक में पाठ तीन की पृष्ठ संख्या सोलह खोलने के लिए कहिए। अब जिन शब्दों में उन्हें च, छ, ज और झ अक्षर दिखते हैं, उन्हें अक्षर को गोला करने के लिए कहिए, जैसे मैंने यहाँ अक्षर को गोला किया है। कार्य को पूरा करने के बाद बच्चों की कॉपी और पाठ्य पुस्तक की तस्वीर लेकर हमें व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज दीजिए।